नमस्ते है जी, मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। साथियों, सातों चक्रों पे हमने बहुत सारी चर्चाएं की है, बहुत गहरी चर्चाएं की है, आपने उन्हें हील करना सीखा है। लेकिन सातों चक्र ब्लॉक तो होते हैं, ये हम सभी जानते हैं। हर सातों चक्रों में कोई ना कोई चक्र कभी ना कभी ब्लॉक होता है, खुलता है, होता है, होते रहता है, या फिर हम कुछ चक्र ऐसे भी होते हैं जिन्हें हम पिछले जन्म के कर्मों की वजह से ब्लॉक करके आते हैं। चलो मेरे मुंह से निकल ही गया। मैं यही बताना चाहता हूँ कि हमारे जो कर्म होते हैं वो हमारे चक्रों में आकर, उसकी ऊर्जा जो है चक्रों में आकर निहित हो जाती है। बहुत गहरी बात कह रहा हूँ, आपके अच्छे कर्मों की भी ऊर्जा निहित होती है और आपके जाने अनजाने बुरे कर्मों की भी ऊर्जा वहाँ निहित होती है, जिस कारण अच्छे कर्मों की ऊर्जा ऊपर उठ रही होती है और आपको शक्ति दे रही होती है, और आपके किए हुए बुरे कर्मों की ऊर्जा उन चक्र की ऊर्जा को ब्लॉक करके रखे रहती है। यानी कि हमारे ये जो सात चक्र हैं वो अलग-अलग जगह पे ब्लॉक होते हैं। ज़्यादातर लोगों का, खासकर हमारे भारत में, नीचे के चार चक्र ब्लॉक होते हैं: मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर और हृदय चक्र। ऊपर के तीन चक्र भी ब्लॉक हो सकते हैं, ऐसा नहीं है ब्लॉक नहीं होते, लेकिन वो न्यूट्रल होते हैं, वो खुल सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, न्यूट्रल होते हैं। कारण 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 क्योंकि हमारी भारतीय सभ्यता में बचपन से ही स्पिरिचुअल प्रैक्टिस कराई जाती है। धर्म, कर्म, पूजा पाठ, आरती, कीर्तन। जैसे अभी गणेश चतुर्थी का समय चल रहा है तो लोग गणेश आरती कर रहे हैं, नवरात्रि में नवरात्रि पूजा करते हैं, दिवाली पूजा करते हैं, तो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस होती है। और ऐसा नहीं है कि इस भारत में ही होती है, पूरे वर्ल्ड में होती है, लेकिन हमारे यहाँ ये थोड़ी ज़्यादा है, इसलिए ऊपर के चक्र ज़्यादातर लोगों के ब्लॉक नहीं होते, लेकिन अगर ब्लॉक होंगे तो उसके भी मैं कारण आज आपको समझाऊंगा। तो चलिए आइए समझते हैं किस तरह के कर्मों से कौन से चक्र ब्लॉक होते हैं। मूलाधार चक्र में कैसे blockages आते हैं, आपके क्या कर्म होंगे और इसको कैसा फील होगा आपको, ये दोनों समझिए। अगर आपने जाने अनजाने जीवन में किसी की स्थिरता पर सवाल खड़े कर दिए हैं, किसी के फाइनेंशियली लॉस कराया है, किसी की ज़मीन छीनी है, किसी को किसी को हताहत किया है, किसी को किसी की स्थिरता, उसके जीवन की स्थिरता को ख़राब करी है, तो ये ब्लॉकेज आपके मूलाधार चक्र में होगा और इसकी वजह से आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम बनी रहेगी, फ्रीडम कभी नहीं आएगी, डिप्रेशन रहेगा, आपकी खुद की स्थिरता हमेशा क्वेश्चन मार्क में रहेगी। और ऐसा जब भी फील करें आप समझ जाइएगा कि मूलाधार चक्र ब्लॉक है और उस पर काम करने की ज़रूरत है। क्या करना है वो मैं आखिर में बताऊंगा, तो बने रहिए। इसके बाद हम आते हैं स्वाधिष्ठान चक्र। स्वाधिष्ठान चक्र ये नीचे से दूसरे नंबर का चक्र ऑरेंज कलर का, कलर का जो होता है, बहुत कॉमन, जब किसी के लिए गलत विचार रखते हैं, किसी के लिए कामुक विचार रखते हैं, किसी के लिए किसी के साथ काम भावनाओं में आकर के किसी तरह का कर्म करते हैं, किसी को आहत करते हैं, जो गलत कार्य होते हैं उस तरह का कुछ भी करते हैं, तो ये चीज़ हमेशा के लिए हमारे कर्म में बैठ जाती है। सेक्सुअल प्रॉब्लम, जेनेटिकल प्रॉब्लम, माँ ना बन पाना, पिता ना बन पाना, पुरुषों में स्पेशली बेवजह का एक गिल्ट जैसा अंदर में भरा रहना, एक गिल्ट की ऊर्जा हमेशा बनी रहना, है ना। हमारे जेनेटिकल ऑर्गन्स का टेढ़ा मेढ़ा छोटा मोटा, मतलब कि सही से ना होना, जैसे एक, एक अच्छा इंसान का होना चाहिए वैसा ना होना, समझ जाइए कि आपका स्वाधिष्ठान चक्र ब्लॉक है, उस पर हीलिंग करनी ज़रूरी है। मणिपुर चक्र, कभी किसी का मजाक उड़ाया है, किसी का कॉन्फिडेंस ख़राब किया है, किसी को जलील किया है, किसी को बेवजह बुली किया है, किसी का, किसी के कॉन्फिडेंस पर सवाल पैदा किए हैं, उनकी ख्याति को बढ़ने से रोका है, उनके सेल्फ एस्टीम को ख़राब किया है, तो आपके शरीर में भी, आपके मन में भी वैसे ही भावना बनी रहेगी। आपका कॉन्फिडेंस एकदम लो रहेगा, है स्टेज फियर रहेगा, लोगों से बात करने में कतराना शुरू करेंगे, लोगों से डील करने में कतराना शुरू करेंगे। आपको ये रहेगा कि कहीं वो मेरे से ज़्यादा पैसे ना मांग ले, या कोई, कोई डील करने में आपका मन नहीं करेगा, छोटे मोटे डील का भी कि यार इससे मैं ये काम करने बोलूँगा तो ये कहीं ज़्यादा पैसा ना मांग ले। भाई मांग लेगा तो मांग लेगा, डरने वाली क्या बात है। सोच के देखेंगे तो आपको लगेगा भाई मांग लेगा तो मांग लेगा, नहीं देंगे, काम ही नहीं करेंगे, लेकिन बात तो करें, वो बात करने की भी इच्छा नहीं होगी। तो समझ जाइए आपका मणिपुर चक्र ब्लॉक है। हृदय चक्र आजकल ज़्यादातर ब्लॉक मिलता है। इस पर दो सिम्टम समझना, या तो बहुत सेंसिटिव हो जाएंगे, ओवर सेंसिटिव हो जाएंगे, या फिर निष्ठुर हो जाएंगे, हार्टलेस हो जाएंगे, एकदम जालिम हो जाएंगे। और आपको रियलाइज़ होगा कि मैं इतना जालिम क्यों हो गया हूँ, मैं इतना निष्ठुर क्यों हो गया हूँ, मैं इतना हार्टलेस क्यों हो गया हूँ। समझना हार्ट चक्र ब्लॉक है। क्यों? इसका कारण भी यही है कि किसी को आपने इमोशनल पेन दिया है, किसी को हताहत किया है, किसी को आहत किया है मन से, चाहे प्रेम में हो, चाहे रिश्तों में, चाहे किसी भी रीज़न से किसी को बहुत ज़्यादा आहत किया है, तो वो ऊर्जा आपके हृदय चक्र में आकर रुकी होगी, ब्लॉक बना करके रखी होगी। और इस वजह से रीज़न तो ये है कि हार्ट में पेन का बना रहना, सांस लेने में कभी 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 दर्द होना, दौड़ने भागने में सांस एकदम से फूल जाना, जबकि पहले से ऐसा नहीं होता था, और अल्टीमेटली ऐसे लोगों को हार्ट अटैक आता है अपने जीवन में। फिर आते हैं विशुद्धा चक्र। जैसा कि मैंने कहा था कि हमारे भारत में नीचे के चार चक्र ही ज़्यादातर लोगों के ब्लॉक होते हैं। विशुद्ध, विशुद्धा चक्र, किसी को उल्टा पुल्टा बात बोले हो, कुछ भी बकवास किए हो, झूठ बोले हो, फरेब किए हो, मक्कारी किए हो, हाँ, किसी को गलत रास्ता दिखाए हो, किसी को गलत बात बोले हो, किसी को गलत मुंह से कुछ भी ऐसा किए हो जो कि गलत है, वो ऊर्जा आपकी विशुद्धा चक्र में आके बनी रहेगी, जिस वजह से थायराइड ग्लैंड में प्रॉब्लम बनी रहती है। बहुत ज़्यादा चुगली करने, फीमेल्स में थायराइड की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा है, और हम सब जानते हैं सबसे ज़्यादा चुगली चाड़ी ये सब कौन करता है, गॉसिप्स कौन करता है, ठीक है। तो बोलने वाली कोई बात नहीं है, फालतू मैं किसी को नाराज़ नहीं करना चाहता। तो तुरंत इस पे काम करेंगे। क्या करना है मैं बताऊंगा, इसको मैं बताऊंगा। विशुद्धा चक्र इस वजह से ब्लॉक होता है, गले में दर्द बने रहना, एक समय आने के बाद बात करने की इच्छा ना होना, ज़रूरी बात के लिए भी बोल ना पाना, अपने लिए स्टैंड ना ले पाना, अपने लिए अपनी बात को एक्सप्रेस ना कर पाना, ये सारी चीज़ें विशुद्धा चक्र के ब्लॉक होने पर होता है। आज्ञा चक्र और सहस्त्रार चक्र, इस पे हम चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। ये स्पिरिचुअल पाथ पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो खुलते हैं या ब्लॉक होते हैं, खुलते हैं या ब्लॉक होते हैं, दैवी इच्छा से खुलते हैं या ब्लॉक होते हैं। ये इसके लिए आपके कर्म बहुत कम, इस सहस्त्रार चक्र पे तो आपका कर्म का कोई है ही नहीं, कर्म की सारी सजा नीचे ही मिल जाती है। दैवी इच्छा से जब आप ध्यान नीचे की ऊर्जा को ऊपर उठाते हैं तब ये दोनों चक्र खुलते हैं। आज्ञा चक्र को के कारण, आज्ञा चक्र कारणों से ब्लॉक नहीं होता, जिनका आज्ञा चक्र खुल जाता है वो कारणों से ब्लॉक होता है, है ना। इस पर हम बहुत सारी चर्चा कर चुके हैं। खुलने के बाद छोटे-छोटे बेवकूफ़ियों की वजह से ब्लॉक होता है, क्योंकि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, जिनका ये खुलता है ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, तो उनके छोटे-छोटे बेवकूफ़ियों से ये ब्लॉक होता है। कुछ समय के लिए सजा के तौर पर वो फिर से खुल जाता है। तो इस पे हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, इस पे हम ऑलरेडी बहुत चर्चाएं कर चुके हैं। जो मेन चीज़ था और जो आध्यात्मिक स्तर पर आगे बढ़ रहे हैं इस पर ध्यान वैसे भी लगाना चाहिए, है ना। आज्ञा चक्र के हज़ार फ़ायदे हैं जो कि हम चर्चा कर चुके हैं, तो उसको रहने देते हैं। अब आते हैं क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो अगर आपको समझ में आ गया कि कौन सा चक्र ब्लॉक है तो उनके कारणों को खोजिए। आज्ञा चक्र में आकर के उनके कारणों को खोजिए कि आपने कब कहाँ कैसे ऐसे कर्म किए थे, या अगर पिछले जन्म के कर्म हैं तो उसके लिए क्षमादान मांगना शुरू कर दीजिए। क्षमा प्रार्थना ध्यान सबसे ज़्यादा कारगर है चक्रों में रुके हुए आपके ब्लॉकेज के जैसे ही आप क्षमादान मांगना शुरू करते हैं वो डिज़ोल्व होना शुरू होता है, वो लिक्विफाई होना शुरू होता है और धीरे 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 ऊपर की तरफ जा कर के ब्रह्मांड में विलीन हो जाता है। क्योंकि क्षमा मांगते ही आप शांत होना शुरू होते हैं। अफर्मेशन काम नहीं करेगा, बीज मंत्र इसमें काम करेगा। बीज मंत्र के थ्रू लम वम बम यम। लेकिन सबसे पहले सरेंडर ज़रूरी है और क्षमा प्रार्थना ध्यान करने से हम यूनिवर्स के सामने, ब्रह्मांड के सामने, परमात्मा के सामने सरेंडर करते हैं कि जाने अनजाने मुझसे ये भूल हो गई थी परमात्मा, या हो गई होगी परमात्मा, मुझे माफ़ करें, मुझ में अपनी गलती को स्वीकार करता हूँ और मुझे आप स्वीकार करें। बाकी कर्मों की वजह से अगर कोई भी ब्लॉकेज है तो कोई क्रिस्टल कुछ नहीं कर पाएगा, कोई क्रिस्टल से आपका ब्लॉकेज नहीं हटेगा। ब्लॉकेज हटने के बाद ये सारे क्रिस्टल्स आपको शक्ति देना शुरू करते हैं। ये ऊपरी तौर पर शक्ति दे सकते हैं, लेकिन अंदर ब्लॉकेज बना रहेगा। ये बिल्कुल ऐसा है बेटा कि ये डब्बा है, यहाँ तक पहले ही ब्लॉक हो रखा है, जो भी आप शक्ति डालेंगे ऊपर से डालेंगे। पकड़ में आ रही ना बात कि बाल्टी आधी मिट्टी से भरी हुई है, सीमेंट से भरी हुई है, जाम है पूरी तरह से, और आप जो भी पानी भर रहे हो आधी बाल्टी पानी ही भरते हो और उतने पानी से ही अपना जीवन चला रहे हो। तो वो जो सीमेंट जो जाम हो रखा है उसको तोड़ना है, निकालना है, ताकि आपकी पूरी बाल्टी का आप पूरा इस्तेमाल कर सकें। और आखिर में एक जो सबसे कीमती बात है वो मैं ज़रूर बदलूंगा, जो हम सब जानते हैं, बचपन से सुनते आ रहे हैं कि जैसा बोओगे वैसा काटोगे। जो भी कर्म किए हैं उसको भोगोगे ही भोगोगे, वो ब्लो-, वो ब्लॉकेज के रूप में आपको भोगाएगा ही। लेकिन अगर आप क्षमादान में आ जाते हो, जैसे ही आप ध्यान करना शुरू कर देते हो, जैसे ही परमात्मा यूनिवर्स की शरण में आते हो, तो वो बहुत स्पीड से ख़त्म होता है। जो सालों चलने वाला था महीनों में, जो महीनों चलने वाला था दिनों में ख़त्म होता है। और ऐसा आगे भी आपको एक बहुत गहरी बात मैं बताऊंगा कि कर्मों की जो सज़ा है, जो बहुत अच्छे लोग होते हैं, पुराने जन्मों में कोई कर्म कर लिया, इस जन्म में कोई कर्म कर लिया और बहुत अच्छा इंसान बन गया, बहुत अच्छे से वो एक सज्जन इंसान बन गया, तो उसको कर्म की सज़ा उसके सपनों में मिलती है। सपनों में, समझ रहे हो, आप रात को सोए और भयंकर सपना आया कि इसकी मृत्यु होगी, वैसा एक्सीडेंट हो गया, सांप काट दिया, और पूरी कष्ट को, पूरे पेन को, पूरे कष्ट को, पूरे अंदर तक आप आहत हो जाते हैं। और जब आंख खुलती है तो आपको क्या पता चलता है कि ये सपना था।
और तो आपको फिर रियलाइज़ होता है कि सब ठीक है। तो अच्छे इंसानों के को सज़ा ऐसे मिलती है, सपने में वो सज़ा दे दी जाती है। और वैसे भी अस्सी नब्बे साल की भी ये नींद ही है, अचानक से हम कहीं और उठने वाले हैं। ठीक है, तो रात का नींद हो या इस जीवन का नींद हो, मतलब एक ही है, भोगना तो पड़ेगा। चलिए भाई, आज के अध्याय में इतना ही। ये बहुत गहरी चर्चा थी जो आप लोगों को बतानी थी। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते है जी।